जैहो करूली सरकार की, जैहो कामाख्या माता की, जैहो शिपशक्ती दरबार की, बोलो राधा रामन हरी बोल आप सभी को मेरी तरफ से जै बाबा की, जै मा बाबा की, मेरा नाम हर्शिता गोला है और आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने अपना DNA क्यों अलग कराया मेरे परिवार से हम DNA में मेरी ममी पापा, हम चार भाही बैन, मैं अपने ममी पापा की सबसे बड़ी बेटी हूँ तो हम लोगों ने, दिसेंबर में हम लोग फर्स टाइम दरबार आये थे, हमारे पास पैसे का जुगार सारी चीज़े नहीं थी तो हम लोगों ने जनवरी तक कैसे भी अरेंजमेंट करके वो भी बताऊंगे कि यहां पर भी बाबा का बहुत बड़ा रोल है पैसे का अरेंजमेंट करने में तो हमारा, मतलब जनवरी में हमारे सारे हवन हुए मेरी ममी ने नॉड़ा से ही, नॉड़ा के दरबार से ही हवन लेकर के गई थे घर पर और हाँ, जिस दिन हमारे घर हवन आये थे, उस दिन भी मेरे साथ कुछ हुआ बाबा वो भी मैं बताऊंगे अपना अनुबव तो अभी में जो टोपिक पर मैं वीडियो बना रही हूँ उसपर मैं बात करती हूँ तो हमारा जैनवरी में हमारे हावन हुए मैं नौिडा ही रह रही थी मेरे घर वाले घर पर ले जाकर यहावन किया था तो मैं वाटसअप वीडियो कॉल के थूँ वावन देखती थी और चार फरवरी को हमारी सारी चिकित्सा हो गई थी मेरे पापा दरबार नहीं गए थे तो उनके लिए एक जो ब्लैक मैजिक रहता है उस वो मैंने किया था और इस मेरे चिकित्सा मेरी ममी ने किया था उतना मेरे घरवाले नहीं जान पाए थे तो उनकी भी कोई गलती नहीं है कि वो दरबार को नहीं मान रहे थे क्योंकि वो मेरे कहने पर मान रहे थे लेकिन उन्होंने कुछ खुछ से अनुभव नहीं किया था खुछ से कुछ फील नहीं किया था दरबार के लिए क्योंकि जब मैंने दर्बार के बारे में इतनी सारी वीडियोस देखे और obviously जब कोई इनसान इतनी सारी वीडियोस देखेगा दर्बार के बारे में सारी चीज़े जानेगा तो यार उसे दरबार पर विश्वास आएगा ही आएगा और कुछ experience मैंने भी देखे कि नहीं बाबा ने मेरी life में कुछ करने लगे थे दीरे-दीरे जहां-जहां मुझे जरौत पड़ी बाबा ने वहां मेरा साथ दिया तो मेरे घरवाले मतलब उस श्रद्दा भाव से नहीं वह कर रहे थे और मेरी मम्मी किसी दूसरी गुरू परमपरा से जुड़ी हुई थी मैं नाम मुझे नहीं चिपाना मैं बता दूँगी मैं बता दे रही हूँ वो है उनका काफी जगा धाम है क्या मैं भूल रही हूँ आनंदपूर करके पढ़ता है मद्य प्रिदेश में वीना के आसपास और उन गुरू जी का क्या नाम था परमहंस पता नहीं क्या उनको फ्लाल आनंदपूर वाले ऐसे कहते हैं और उनका नगली धाम ऐसी ऐसी जगा भी उनका जो भी है दरबार बने हुए है तो वो उनसे जोड़ी हुई थी है ना तो धीरे धीरे जो मेरी परिशानी थी मतलब एक बार के लिए तो जैसे खतम हुई थी हम जब दरबार से आया और मेरे घरवाले किया है हमारी जो चाचा जी है वो बाला जी को बहुत ज़्यादा मानते थे तो उनके थूँ मेरे घरवाले भी मतलब बाला जी को मानने लगे थे और मुझे भी लेकर कि मेरी मम्मी एक बार वहां बाला जी गई थी और क्या था कि मतलब हमारे घर में ये और शायद अभी तक भी है ये कि वो लोग शनीवार और मंगलवार को प्याज नहीं खाते हैं लस्टन नहीं खाते हैं यही सारी चीज़े हैं न तो मतलब वो लोग उनको मान रहे थे और मुझे ये था कि मैं दरबार में भी रोई थी उन लोग के सामने कि प्लीज आप लोग किसी को मत मानना आप कोई मंदर मत जाना मंदिर क्यों नहीं जाना उसकी भी मैं reason बताँगे कि मंदिर क्यों नहीं जाना चाहिए और जाना चाहिए तो कौन से मंदिर जाना चाहिए तो मतलब ठीक है तो फिर लेकिन मैं 101% sure थी कि ये लोग नहीं मानेंगे दरबार को क्योंकि इन्होंने कोई experience नहीं लिया है दरबार से और सच बोलूं वो लोग दरबार को थोड़ा doubt की नजर से देख रहे थे कि मतलब वो लोग ये कि हाँ इतना महंगा treatment है ये वो सारी चीजे लेकिन ये नॉर्मल कभी डॉक्टर के पा आगे के लोगों से लड़ने का आगे के रोगों को भी खतन करने आ तो मैं तो सारी चीजे समझ रहे थी क्या दरबार ये जो चिकुत inning पैसे में हो रहे है तो प्र ये कहां कहां लग रहा है है लेकिन वो लोगों को नहीं समझ आ रहा था या एसे करके और पता नहीं क्या था और मेरे घरवाले उन तो दीरे दीरे वो हमने चार प्रप्रणी को पूर प्रिक्रिया और एक महीं में मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि जैसे मैं जिंदा लाशिक गम ऐसे हो गया था कि मेरा शरीर बिल्कुल चले ही नहीं ना भूग लगे ना प्यास लगे और बहुत गंदा हाथ मेरा शरीर ऐसे हो गया था कि मेरे शरीर में बहुत पीड़ा बहुत दुखन मतलब बहुत गंदा वाला मेरा वह हो गया था अब इससे पहले क्या था मैंने ये सोचा था कि यार मैं हर महीने दरबार जाया करूँगी मैं एक बार तो मैं जाया ही करूँगी दरबार तो मैंने टिकेट ना अपना काफी मैं तीन चार हफते पहली कर लिया था शायद फरवरी में ही मैंने अपना टिकेट कर लिया था मुझे ये नहीं पता था कि बाबा मेरे को इसलिए बुलवाना चाहेंगे क्योंकि देख तो बाबा भी रहते हैं ना सारी चीज़े तो फिर मैं गई दरबार और मतलब बहुत जादा दुख पीड़ा में गई थी रुद्रा विशेक हो रहा था तो मैं रुद्रा विशेक में सब लोग जैसे हैं वो पूजियामी बोलते हैं और जो भी क्लैपिंग वगरा करते हैं जब आर्ती होती है तालियां वगरा बजाते हैं और मेरा शरीर इतना पीड़ा में था कि मैं कुछ नहीं कर पा रही थी, मतलब मेरे को सिर्फ ये था कि मेरे को रुद्राविशेक से कोई मतलब नहीं था, किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं था, बस मेरे मुझे के आवाजें निकले जा रही थी, मेरे शरीर में इतना जादा द मुझे निराश करके मत भीजना आप मुझे नहीं पता इस सब का क्या solution है और मैं घरवालों को DNA से अलग नहीं करना चाहरी मुझे नहीं पता क्योंकि एक safety रहती है ना वह वाली चीज की हमें चार लेकिन मैं दर्वार से निराश करके नहीं जानी चाहिए हो मुझे नहीं पता और मैं घरवालों को DNA में और भी मतलब और कुछ अंकल वग्रा को भीया वग्रा जिन से में कॉनेक्ट था दर्वार को काफी प्रेसे मैं लोगों पूचे तो क्वेटर रिशानी तो DNA लगा लोग तो पहले सी हो रखा था ना बाबा ने तो मेरा इंविटेशन मुझे पहली भेज़े रहे कि बेटा तुम्हें आना है और मैं पहुची दरबार मेरे को वही दिक्कत खूब जाता दिक्कत खूब शरीर में पीड़ा और बाबा से मैं लगातार प्रातना करे जाओं बाबा निराज करके मत भेजना मेरे शरीर में बिलकुल जान नहीं है बहुत जादा गंदी हाला तो रही है बहुत पीड़ा है मेरे शरीर में बहुत दुखन है लगातार मैं बाबा से पातना करूँ अब जो ही स्मृति चिकित सा चल रही थी शिपशक्ती दरबार में उस टाइम अर तो मैं जो मनीश भह Glückा थे उनके पास गई मैं क बहुंगे ऐससे परिशान ओर में बात करते करते न रोने लगी क्योंकि मैं बहुत जादा परिशांती मैं बहुत जादा ऐसा लग रहा थे कि मैं अब अब दम मेरा दम निकला, ऐसे करके मेरा हाल हो रहा था, मैं मनीश भहिया के पास गई, मैंने मनीश भहिया को सारी कहानी बताई, और जो भी दरवार के सेवक हैं, जो गुरू जी के साथ रहते हैं, मैं उन सेवक को की बात कर रहे हूं, तो मनीश भहिया तो भाई मेन हैं, वहा बाबा का जैसा आदेश उन्होंने तुरंत मेरे को बोला इस परशी पर अपना नाम लिखो और डीने का संकल करवा रहा हूं लो ऐसे कर क्यों मेरे पास पैसे भी नहीं थी डीने अलग कराने के मैं बाबा से यह भी लगतार परात्ना कर रहे थी मैंने का बाबा अगर मैं डीन पैसा नहीं जान गये थे या तो या तो क्या डेफनेटली बाबा के दरबार में बाबा की मरजी के बिना कुछ नहीं पत्ता भी नहीं हिल सकता तो बाबा ने उनको आदेश लिया और मानीश भहन मैं खुश शौक्ड थी कि जैसे पता नहीं मेरे शरीर से क्या उड़ गया हो और मेरे शरीर में कोई तकलीफ ही नहीं इतने से इतनी ना कोई दुखन ना कोई ऐसा कि मेरे शरीर में बहुत ज़ाथ कमजूर यह कुछ नहीं मैं इस चीज का गुड़गान नहीं करना चाओंगी लेकिन कहां मैं एक तालिया नहीं बजा पारी थी रुद्राभी शेक के वो जो होता है ना खड़ी तक नहीं हो पारी थी आरती के टाइम पर लेकिन शाम को बाबा के दरबार में पहुच्छा लग रहा था मैं पहुच्छा लगवा करके आई हूँ पूरे शद्धा भाव से पूरे मन से पूरी एनरजी के साथ ये मैंने चमतकार देखा कि नहीं यार मिरे को तो मतलब इस तरह से मेरा डी एने अलग हुआ और मैं ठीक हूँ अभी मेरे डी एने में मेरे घरवाले नहीं है बट धीरे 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 उनको मतलब धरबार के प्रतिशद्धा भाव भी आ रही है अब जैसा भी है बाबा पता नहीं उनके लिए क्या चाह रहे है या कब उन पापा का नया फोन लिया है तो पापा कह रहे थे कि उसमें अपने फोन पर लगाएंगे आगे कि मेरे पास कोई फोटो नहीं है बाबा का तो बाबा का फोटो में लगा पता है कि नहीं यहां से यह लोग थोड़े अट्रेक्ट होंगे दरबार की प्रति तो मैं वो वीडियो भेशती ही भेशती हूं जो भी चीजे करने के लिए जैसा भी कुछ भी रहता है मैं उनलों को भेशती ही भेशती हूं क्या आपकी लाइफ में सूख आएगा मैं यह नहीं कहा रही कि बहुत पैसा बर्सेगा यह होगा वो होगा वो तो सारी महनत भी है और फिर बाबा भी है ना अगर जैसे किसी छट के चार पिलर हैं आप तीन पिलर का काम कर लो अगर एक पिलर आपका नहीं बन पार है कोई नी बाबा आके वो पिलर बना देंगे लेकिन आप तीन पिलर तो बना हो है ना तो यह वाली चीज है बाबा यह तो पिलर आपको बना के देंगे तो यह वाली चीज है महनत जारी है आर्थिक तंगियां भी दूर हो जाएंगी मेरी भी सबकी भी क्योंकि बस इतना है कि महनत हम करते जाना है लेकिन बस यह है कि जो एक सूख हाता है क्योंकि मैंने जितना मेरे साथ परिश्यानिया रही उस सब में बस यही मैं सोचती थी कि बस मैं कैसी करके शरीर की परिश्यानियों से सुखी हो जाओं वही मेरे लिए सबसे बड़ा सुख है ऐसे करके मैं सोचती थी तो मैं बस यही कि हां बस मेरे घरवाले भी कैसी करके बाबा की प्रतिर शद्धा भाओ आजाए और जितना जल्दी इने शद्धा भाओ आए जितना तगड़ा वाला इने शद्धा भाओ आए बाबा उतनी जल्दी इने बुला लेंगे तो अब मैं भी इस बारे में नहीं सोचती वरना मेरे को बहुत ज़ादा गिल्ट रहता था कि यार सारा पैसा करजा पानी करकर आके मेरे पैरिंट्स ने मेरे हवन कराया और मैंने उनको DNA से अलग कर दिया ऐसा करके मुझे बहुत टाइम तक गिल्ट रहा बट बाद में कुछ चीज़े ऐसी घटी तो मैं सोचती थी कि नहीं बाबा की ही इच्छा थी कि जो कि DNA अलग कराया वरना उसका सब कुछ मुझे जहिलना पड़ता वो चीज़े भी बताऊंगे कि परिवार के साथ क्या हुआ DNA अलग कराने पर तो बस आज के लिए इतना ही बाकी मिलेंगे जल्ड ही नई वीडियो के साथ नए अनुभव के साथ जै बाबा की जै हो करोली सरकार की जै हो का माख्या माता की जै हो शिपशक्ति दरबार की बोलो राधा रामन हरी बोल